दोस्तों, आप में से मेरे बहुत अधिक मित्रों के मुझे फ़ोन व मैसेज प्राप्त हो रहे हैं जिनकी इच्छा है कि मैं ताकत और वजन दोनों को बढ़ाने वाली कोई ऐसी दवा बताऊँ या कोई ऐसा नुस्खा बताऊँ जिसे आसानी से घर पर बनाकर प्रयोग किया जा सकता हो, उसका लाभ भी काफ़ी तेज़ी से दिखाई दे, परंतु उसकी कीमत भी अधिक ना हो। यूँ तो इस प्रकार की विरोधाभासी इच्छाओं को पूर्ण कर पाना कठिन होता है, परंतु असंभव नहीं। तो इसी कारण आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊँगा जिसे आप पूरी तरह से अपने घर पर बनाकर प्रयोग कर सकते हैं। पूर्ण रूप से सुरक्षित किसी भी उम्र का व्यक्ति निसंकोच होकर इसका प्रयोग कर सकता है और इसका प्रयोग करने के कुछ ही दिनों में आपको काफी सकारात्मक परिणाम दिखाई देना भी प्रारंभ हो जाएगा। और सबसे खास बात, इसकी कीमत भी बहुत अधिक नहीं होगी, परंतु बहुत अधिक सस्ता भी नहीं रहने वाला है। तो चलिए बिना देर किए प्रारंभ करते हैं। बहुत ही मेहनत से यह नुस्खा आपके लिए बनाकर मैंने तैयार किया है, अंत तक अवश्य देखिएगा। और इस नुस्खे को मैं लिखकर अपने इंस्टाग्राम पेज के ऊपर भी डाल दूँगा, आप वहाँ जाकर भी इसे नोट कर सकते हैं। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, साथ ही साथ आपको कमेंट सेक्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा। तो चलिए बिना देर किए प्रारंभ करते हैं। नमस्कार मित्रों, मैं Dr.RobinSharma आप सभी का स्वागत करता हूं। मूल रूप से इस नुस्खे का उद्देश्य आपके बल व वजन में वृद्धि करना तो है ही, परंतु इस नुस्खे के प्रयोग से आपको अपने शरीर में काफी सकारात्मक ऊर्जा की भी अनुभूति होगी। आपकी मानसिक शक्ति को यह बढ़ाने का कार्य करेगा, पाचन तंत्र की निर्बलता को यह दूर कर उसे बल प्रदान करने का कार्य करेगा। और सबसे खास बात, पुरुषों व महिलाओं से संबंधित विभिन्न प्रकार की यौन दुर्बलता को भी यह दूर करने का कार्य करेगा। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि इस नुस्खे को बनाने में आपको किन-किन चीजों की आवश्यकता होगी। तत्पश्चात प्रयोग विधि व मात्रा के विषय में आप सभी को मैं बताऊँगा। इसके लिए आपको आवश्यकता होगी सफेद मूसली 30 ग्राम की मात्रा में, छुहारा 50 ग्राम की मात्रा में। अब पीपली 5 ग्राम, लौंग, जायफल, जावित्री, तेजपत्र, बला, केसर, अकरकरा और वंशलोचन ढाई ढाई ग्राम की मात्रा में। अब बादाम, अखरोट, पिस्ता और तामल खाना सभी 10-10 ग्राम की मात्रा में। इन सभी को आप दरदरा कूट लीजिए या फिर बारीक चूर्ण बना लीजिए, वो आपकी इच्छा के ऊपर निर्भर करता है। अब आधा किलो दूध में 50 ग्राम घी डालकर इसे तब तक पकाएँ जब तक मात्रा एक चौथाई ना रह जाए। अब 150 ग्राम मिश्री पाउडर आप इसके अंदर मिला दीजिए और सबसे अंत में तैयार किया गया चूर्ण आप इसके अंदर मिला दीजिए और खूब अच्छे से हिलाते रहिए जब तक बिल्कुल पानी ना सूख जाए।
इसे हिलाते रहिए। फिर इसे किसी सुरक्षित शीशी में भरकर रख लीजिए। पाँच से दस ग्राम की मात्रा में सुबह शाम दूध के साथ प्रयोग करने पर यह शक्तिपाक, हालांकि यह नाम काल्पनिक है, मैंने अपनी सुविधा के लिए यह नाम रखा है, आप इसे कुछ भी कहकर पुकार सकते हैं। आपके बल, आपके वीर्य, आपकी काम शक्ति को बढ़ाने का कार्य करेगा। अपने अंदर समाहित अत्यंत पौष्टिक गुणों के चलते आपके समस्त स्वास्थ्य को यह बढ़ाने वाला, उसे सुरक्षित करने वाला, वीर्य दोषों को दूर करने वाला, शारीरिक कांति, शारीरिक आभा में वृद्धि करने वाला यह योग है। वहीं विभिन्न पाचक औषधियों के दम पर आपके पाचन तंत्र को बल प्रदान करते हुए आपके वजन को भी बढ़ाने का यह कार्य करेगा। बहुत ही उत्तम लाभ प्रदान करने वाला यह औषधीय नुस्खा, आयुर्वेदिक नुस्खा बड़ी ही आसानी से अपने घर पर बनाकर प्रयोग भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे पूर्ण विश्वास है कि आपको मेरे द्वारा दी गई यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई है तो अधिक से अधिक लोगों के पास इसे साझा कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिएगा। आपके मन में जो सवाल है मुझे नीचे कमेंट के माध्यम से बताइए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी आज्ञा चाहूंगा, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।